नमस्कार साथियों, मैं टकेश्वर साहू ABHIPSA टीम की ओर से आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, अगर आप कक्षा नौवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक के छात्र छात्राएं हैं तो आप लोगों को बताते हुए मुझे बेहद खुशी हो रही है कि आप सभी लोगों के लिए हमारी ABHIPSA टीम ने एक ऐसा कोर्स लॉन्च किया है जिसमें आप अपने संपूर्ण पाठ्यक्रम को बिना किसी रुकावट के पढ़ पाएंगे, वो भी अपने आसान से आसान भाषा में। यहाँ तक हम आपको प्रत्येक टॉपिक के अलग अलग वीडियो प्रोवाइड करने वाले हैं। इस वीडियो में आपको कुछ क्विज क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। इस क्विज क्वेश्चन की सहायता से आप यह पता लगा पाएंगे कि अभी तक आपने कितनी तैयारी कर रखी है और कितनी तैयारी की और आपको ज़रूरत है। हम आपको study material भी देंगे जो पीडीएफ के फॉर्म में होंगे, जो आप कहीं पर और कभी भी पढ़ पाएंगे। हम आपको सिलेक्टेड प्रैक्टिस क्वेश्चन भी देने वाले हैं जो प्रत्येक वर्ष पूछे जाएंगे, और ये प्रैक्टिस क्वेश्चन जो है वो NCERT और SCERT दोनों के बुक के से उठाया गया होगा, दोनों के हम बुक के संग्रह से लेने वाले हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन को। ठीक है साथियों, तो इतनी सारी हमारी विशेषताएं हैं और विशेषताओं को जानने के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे Website पर विजिट कर सकते हैं। तो साथियों, आज हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं। जो आज हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है हमारा बहुपद, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं Polynomials. साथियों देखिए, जो बहुपद टॉपिक है ये अधिकांश लोगों के दिमाग में एक कंफ्यूजन का विषय रहा है कि सर बहुपद क्या होता है, बहुपद को हम कैसे पहचानें, कौन से बहुपद है और कौन से बहुपद नहीं है। तो इन्हीं सभी बारे में आज हम विस्तार से बात करने वाले हैं। तो देखिए साथियों, मेरा मानना है कि गणित में कोई भी टॉपिक है वो अकेला नहीं होता, स्वतंत्र नहीं होता है, वो किसी न किसी से रिलेटेड होता है, संबंधित होता है। तो उन्हीं सब चीज़ों को हम कनेक्टेड करने करते हुए पढ़ते हुए चलेंगे ताकि आपको बेहतरीन तरीके से मैं आपको समझा पाऊँ और आपको हमेशा मैं अच्छे अंकों से उत्तीर्ण करा पाऊँ। यही मेरा आपका उद्देश्य है। तो देखिए, बहुपद बताने से पहले मैं कुछ बेसिक चीज़ें हैं वो आप लोगों को करना चाहूँगा, बताना चाहूँगा, जिससे बहुपद समझने में हमें आसानी होगी। तो सबसे पहला जो हमारा आता है वो है चर, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं Variable. क्या कहते हैं साथियों? Variable कहते हैं। अब चर को हम बाद में समझेंगे, पहले हम इसको उदाहरण से समझते हैं। तो देखिए साथियों, आप क्लास में पढ़ते हैं तो आपके कक्षा में बहुत सारे दोस्त बने होंगे, उनमें ऐसे दोस्त भी होंगे जो बदल जाते हैं। क्या होते हैं? जो बदल जाते हैं। तो गणित की भाषा में ऐसे दोस्तों को हम कहते हैं चर। क्या कहते हैं? Variable कहते हैं। तो यहाँ पर मैं अगर परिभाषा बताऊं चर की, तो ऐसी राशियां जिसका मान परिवर्तित होते रहता है, स्थिर नहीं रहता, उसे हम कहते हैं चर राशि। क्या कहते हैं साथियों? चर राशि कहते हैं। अब अंग्रेजी के जो लेटर्स होते हैं वो सभी के सभी हमारे क्या होते हैं? चर कहलाते हैं। जैसे कि A B C dash dash ये चलेगा, P Q R, P Q R, ये भी हमारे क्या होते हैं? चर राशि कहलाते हैं। और जो सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है वो है एक्स वाई जेड। क्या है? X Y Z. इन्हीं तीनों चीज़ों का हम गणित में सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं एक्स वाई जेड का चर के रूप में। ठीक है साथियों, हमने चर को जान लिया। ऐसी राशियां जो बदल जाए, जो परिवर्तित हो जाए, उसे हम कहते हैं चर राशि।
तो देखिए साथियों, हमने तो चर के बारे में जान लिया भाई, अब हम समझते हैं अचर के बारे में। जब आप चर के बारे में समझ गए तब आप अचर के बारे में बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। तो देखिए, अब भी मैंने कहा था कि ऐसे दोस्त जो बदल जाते हैं उससे हम गणित की भाषा में क्या कहते हैं, चर कहते हैं। अब अभी ऐसे भी तो दोस्त हैं जो कभी भी नहीं बदलते, जो कभी न बदले, ऐसे दोस्तों को हम कहते हैं अचर, जिसे हम अंग्रेजी में बोलते हैं Constant. क्या बोलते हैं साथियों? Constant बोलते हैं, अचर बोलते हैं। तो आपको याद रखना है कि ऐसे मेरे साथी जो कभी नहीं बदला, ऐसे मेरे साथी जो कभी नहीं बदला, वो हमारे कहलाते हैं Constant कहलाते हैं। यहाँ पर मैं अगर बात करूँ उदाहरण की, तो गिनने के लिए हम जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये अनंत तक चलते रहते हैं, ये सभी के सभी हमारे क्या कहलाते हैं, अचर कहलाते हैं। एक और एग्जांपल से समझ समझाता हूँ मैं आपको। जैसे कि मेरे पास दस रुपये है, वो दस रुपये का मान यहाँ भी दस रुपये होगा, भिलाई शहर में भी, दुर्ग शहर में भी और बिलासपुर शहर में भी दस रुपये ही चलेगा। मैं बड़ी जगह पर जाऊँगा तो वो जो दस रुपये है वो बीस रुपये नहीं बन जाएगा, ये दस रुपये ही रहेगा। जो कभी ना बदले, जो हमेशा वही रहता है, जो स्टेबल रहता है, उसे हम कहते हैं Constant या फिर अचर। मैंने चर और अचर को आपको बता दिया। अब मैं, मेरे कई साथी ये प्रश्न करेंगे, सर आप बहुपद पढ़ा रहे हो कि चर और अचर पढ़ा रहे हो? लेकिन साथियों बता दूं कि बहुपद को समझने के लिए पहले आपको चर और अचर को समझना पड़ेगा। मैंने यहां पर आपको बता दिया चर और अचर के बारे में। यहाँ पर हम चर को और अच्छे से समझने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए चर को हम कैसे बदल रहा है उसको हम समझने के लिए क्या करते हैं। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, x ऋण तीन बराबर पाँच, मैंने एक समीकरण लिया। अगर यहाँ से मैं x का मान निकालूं तो ऋण तीन पक्षांतर होकर ये धन तीन बदल जाएगा, तो यहाँ जाएगा x बराबर पाँच धन तीन, तो x बराबर आ जाएगा आठ। क्या आ गया साथियों, x बराबर आठ आ गया। अब मैं एक और समीकरण लेता हूँ, x ऋण दो बराबर एक, यहाँ से अगर मैं x का मान निकालूं तो ऋण दो पक्षांतर होकर ये बदल जाएगा धन दो में, तो x बराबर यहाँ पर आ जाएगा तीन। अब भी मैंने x बराबर आठ निकाला था और अब भी जस्ट कुछ सेकंड में ही x का मान परिवर्तित हो गया, तीन हो गया। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा था कि जो बदल जाए, जो परिवर्तित हो जाए, वो हमारा कहलाता है चर। क्या कहलाता है साथियों, चर कहलाता है। अब भी हमने x का मान निकाला था आठ और ये तुरंत परिवर्तित होकर दूसरे समीकरण के लिए आ गया x बराबर तीन। तो जो परिवर्तित हो जाए उसे चर, और जो कभी परिवर्तित ना हो, जो कभी न बदले, उसे हम कहते हैं Constant, अचर कहते हैं। हमने चर और अचर को समझ लिया। अब हम आगे चलते हैं। तो अगला जो हमारा है वो है बीजीय व्यंजक, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं Algebraic expression. अब ये बीजीय व्यंजक Algebraic expression क्या है वो आपको मैं यहाँ पर समझाने वाला हूँ। तो देखिए, जैसे कि मैं कोई एक चर लिया x, क्या लिया, पहले लिया चर लिया x। अब मैंने यहाँ पर एक अचर ले लिया पाँच, इन दोनों को मैंने जोड़ दिया, इन दोनों को मैंने क्या किया, जोड़ दिया। अब हमें यहाँ पर एक व्यंजक मिला है, इस व्यंजक को हम Algebraic expression या फिर बीजीय व्यंजक कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना साथियों। ये बीजीय व्यंजक क्यों कहलाते हैं, क्योंकि जो सामान्य अंकों के साथ मैंने जो एक से लिखा है, जो एक से लिखा है अंग्रेजी के जो लेटर होते हैं उसको हम अल्जेब्रिक कहते हैं। क्या कहते हैं, अलजेब्रा कहते हैं। तो वहीं से निकल कर आया है Algebraic expression बीजीय व्यंजक। तो यहाँ पर बीजीय व्यंजक की परिभाषा में क्या हो जाएगी, चर व अचर पर जब कोई गणितीय संक्रिया लागू कर दी जाती है तो हमें जो व्यंजक मिलता है उस व्यंजक को हम बीजीय व्यंजक कहते हैं। यहाँ पर मैंने, यहाँ पर केवल मैंने जोड़ा है, एक एग्जाम्पल और लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया एक क्या चर एक्स और मैंने एक अचर ले लिया तीन, इन दोनों को मैंने घटा दिया, इन दोनों को मैंने घटा दिया, तो देखिए हमें एक व्यंजक मिला है। इस व्यंजक को हम बीजीय व्यंजक कहते हैं। बीजीय व्यंजक क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर जो एक्स है वो अंग्रेजी के लेटर होते हैं और अंग्रेजी के लेटर को हम अल्जेब्रिक कहते हैं, अलजेब्रा कहते हैं, तो वहीं से निकल कर आता है हमारा Algebraic expression या फिर बीजीय व्यंजक। तो यहाँ पर देखिए गणित में हम चार प्रकार की संक्रियाएं पढ़ने वाले हैं। हमने पहले यहाँ पर लिया धन की संक्रिया, पहले हमने लिया है ऋण की संक्रिया। अब यदि मैं एक और एग्जाम्पल लूँ, जैसे कि मैंने एक चर ले लिया है एक्स, क्या ले लिया है, ये जरूरी नहीं है कि आप चर एक्स ही ले, ए ले सकते हैं, बी ले सकते हैं, एक्स वाई जेड कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक चर लिया, अब इसके साथ गुणा में मैं लिख रहा हूँ पाँच को, गुणा में क्या किया, पाँच को लिख दिया। फिर से हमें यहाँ पर एक व्यंजक मिला है, इस व्यंजक को ही हम कहते हैं Algebraic expression या फिर बीजीय व्यंजक। एक और एग्जाम्पल लूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख लिया एक अचर एक को, एक क्या किया है, अचर लिख लिया एक को। अब यहाँ पर देखिए इसके बटे में, मतलब कि इसको भाग दे रहा हूँ एक्स स्क्वायर से, तो फिर हमें यहाँ पर एक व्यंजक मिल गया है। इस व्यंजक को हम कहते हैं बीजीय व्यंजक। क्या कहते हैं साथियों, बीजीय व्यंजक कहते हैं। तो बीजीय व्यंजक की डेफिनेशन या फिर परिभाषा क्या हो जाएगी, चर व अचर पर जब कोई गणितीय संक्रिया लागू की जाती है तब हमें एक व्यंजक मिलता है और उस व्यंजक को हम कहते हैं बीजीय व्यंजक। आपके दिमाग में ये बैठ गया होगा कि चर व अचर पर जब हम कोई संक्रिया लागू करते हैं, गणितीय संक्रिया लागू करते हैं, तब हमें एक व्यंजक मिलता है और उसे हम कहते हैं बीजीय व्यंजक। ठीक है साथियों, हमने बीजीय व्यंजक के बारे में समझ लिया। तो इसीलिए मैंने क्या किया था, पहले आपको चर के बारे में बताया, फिर अचर के बारे में बताया, तब हम यहाँ पर पहुंचे हैं बीजीय व्यंजक तक पहुंचे हैं। अब बीजीय व्यंजक के बाद हम पढ़ने वाले हैं किसको, बहुपद को, जिसे हम Polynomials कहते हैं। तो देखिए बीजीय व्यंजक को मैंने ये क्यों बताया, ये अब आपको क्लियर करने वाला हूं। जैसे कि मैंने यहाँ पर जो पिछले वाले स्लाइड में लिया था एक से धन पाँच, क्या लिया था, एक से धन पाँच लिया था, मतलब कि चर व अचर पर गणितीय संक्रिया लागू किया, हमें एक व्यंजक मिला और इस व्यंजक को हमने कहा था बीजीय व्यंजक। अब मैं कहता हूं, मैं कहता हूं ये व्यंजक जो है, ये व्यंजक जो है मेरा बहुपद कहलाता है। कैसे, कैसे बहुपद होगा वो आप सुनिए। यहाँ पर देखिए जो चर है x, यहाँ पर जो चर है x है, इसके घात में क्या है, घात में कुछ नहीं, मतलब कि घात में आपको मानना है एक है। क्या है, एक है। और एक आपको याद रखना है, एक हमारा होता है पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या यहाँ पर आपको याद रखना है, पूर्ण संख्याओं में आपको याद रखना है पूर्ण संख्याएं कौन कौन सी होती हैं। तो जो हमारी पूर्ण संख्या होती है वो शून्य से प्रारंभ होती है, शून्य के बाद आ जाएगा एक, एक के बाद आ जाएगा दो, दो के बाद आ जाएगा तीन, और ये अनंत तक चलते रहते हैं। पूर्ण कहने का मतलब है कि ये संख्याएं, ये सभी के सभी संख्याएं पूर्ण होते हैं, पूरा होते हैं, दशमलव वाले या फिर भिन्न वाले संख्याएं या फिर बटे वाले संख्याएं नहीं होती। यहाँ पर देखिए चर है एक्स और इसकी घात में क्या है, एक है और एक क्या है, हमारी पूर्ण संख्या है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक्स धन पाँच को कह दिया, क्या कह दिया, बहुपद कह दिया। दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं, यहाँ पर एक और लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए जो चर है एक्स, इसके घात में भी एक है, कुछ नहीं घात में मतलब कि घात में एक है, तो जहाँ पर घात में एक है चर की घात हो जाएगी एक, मतलब कि पूर्ण संख्या, एक क्या है, पूर्ण संख्या है, तो यहाँ पर हम कहेंगे जो दिया गया व्यंजक है वो बहुपद होगा, वो क्या होगा, बहुपद होगा। जैसे कि यहाँ पर एक और एग्जाम्पल दिया गया है फाइव एक्स, यहाँ पर भी एक्स की घात क्या है, एक है और एक हमारा क्या है, पूर्ण संख्या है, तो भी पाँच एक्स भी हमारा क्या है, बहुपद हो जाएगा, बहुपद हो जाएगा। इसको हम बाद में समझेंगे, इसको हम थोड़ी देर बाद में समझेंगे। मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल बताने वाला हूँ। यहाँ पर एक एग्जाम्पल और लूँ, एक्स की घात चार। अब बताइए ये बहुपद होगा कि नहीं, आपको देखना है पहले तो चर को, क्या देखना है, चर को। यहाँ पर चर है एक्स, क्या है, चर है एक्स। मैं आपको चर के बारे में इसीलिए बताया था पहले क्योंकि बहुपद को समझने के लिए आपको चर को पहचानने आना चाहिए, इसीलिए मैंने पहले चर से शुरुआत किया था ताकि आप बहुपद को अच्छे से पहचान पाओ कि कौन सा बहुपद है और कौन सा बहुपद नहीं है। मैंने कहा कि x की घात चार बहुपद है कि नहीं, ये आप बताइए। तब ने आप क्या किए, जो x है वो पहले तो देखिए कि वो चर है, क्या है, जो x है वो है चर, और चर की घात में यहाँ पर देखिए चार है, और चार क्या है, हमारा पूर्ण संख्या है, पूरी संख्या है, इसलिए हम यहाँ पर कहेंगे कि जो दिया गया व्यंजक है उसे हम बहुपद कहते हैं, क्योंकि जो चर की घात है वो एक पूर्ण संख्या है, क्या है, पूर्ण संख्या है। और एग्जाम्पल की अगर बात करें, x की घात दो ऋण चार, यहाँ पर देखिए ये हमको बताना है कि बहुपद है कि नहीं। तो सबसे पहला हमारा काम होता है इसमें चर और अचर को छांटना। यहाँ पर जो x है वो तो है चर, और जो चार है वो है हमारा अचर। यहाँ पर देखिए x है, इसकी घात में है दो, और दो क्या है, हमारी पूर्ण संख्या है, क्या है, पूर्ण संख्या है। तो ये भी हमारा जो व्यंजक है, ये व्यंजक क्या हो जाएगा, ये व्यंजक हमारा हो जाएगा भाई बहुपद हो जाएगा। और एग्जाम्पल की अगर बात करेंगे तो x cube minus twenty seven, यहाँ पर भी जो चर है x है और x की घात है तीन, और तीन हमारा है पूर्ण संख्या है, इसे भी हम कहेंगे, क्या कहेंगे, बहुपद कहेंगे। तो बहुपद की परिभाषा में आपको क्या याद रखना है, जब ऐसे व्यंजक, ऐसे व्यंजक जिसमें चर की अधिकतम घा-, सॉरी, चर की घात पूर्ण संख्या हो, ऐसे व्यंजक जिसमें चर की घात पूर्ण संख्या हो उसे हम बहुपद कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों, बहुपद कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ये बहुपद है कि नहीं, ये आप लोगों को बताना है कि एक बटा एक्स स्क्वायर ये बहुपद होगा कि नहीं, ये आप लोग मुझे बताइए। तो पहले तो ये बहुपद है कि नहीं, इसको हम एक लाइन हल कर लेते हैं। कैसे हल करेंगे, देखिए एक को मैंने उतार दिया, जो एक्स स्क्वायर है नीचे में है, हर में है, उसको मैं अंश में जाऊंगा तो इसके घात का जो चिन्ह है वो परिवर्तित हो जाएगा। इसको मैं ऊपर करूंगा तो ये एक्स लिखा जाएगा, लेकिन घात का चिन्ह बदल जाएगा। अभी ये दो जो है धन में है तो ऊपर जाकर ये लिखा जाएगा ऋण दो में। क्या लिखा जाएगा साथियों, ऋण दो में लिखा जाएगा। अब यहाँ पर जो चर है x, x क्या है, चर है, और चर की घात में है क्या, ऋण दो, क्या है, ऋण दो, और ऋण दो पूर्ण संख्या में नहीं गिनी जाती। ऋण वाली संख्या है, ऋण वाली संख्या है या फिर दशमलव वाली संख्या है या फिर भिन्न वाली संख्या है, ये हमारे पूर्ण संख्याओं में नहीं आते। पूर्ण संख्याओं जो है वो जीरो से स्टार्ट होते हैं और ये सभी के सभी क्या होते हैं, पूर्ण होते हैं, पूरा होते हैं, दशमलव या फिर भिन्न वाले संख्याएं नहीं आती है। यहाँ पर एक की घात में है ऋण दो और ऋण दो हमारे पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए हम एक बटा एक से स्कोर को बहुपद नहीं कहेंगे, क्योंकि ये बहुपद की परिभाषा का पालन नहीं करता है। और बहुपद का परिभाषा मैं आपको बता चुका हूँ, ऐसे व्यंजक जिसमें चर के घात जो है वो पूर्ण संख्या होनी चाहिए। तो हम यहाँ पर बहुपद को समझ लिए कि बहुपद किसे कहते हैं। यहाँ पर और कुछ एग्जाम्पल मैं आपको समझाऊं, जैसे कि मैं आप लोगों को पूछ लेता हूं कि अंडर रूट एक्स ये बहुपद है कि नहीं। अब देखिए इसको बहुपद है कि नहीं, इसको पहचानने के लिए पहले तो हम इसको हल करेंगे। तो ये अंडर रूट दिया गया है, क्या दिया गया है, अंडर रूट दिया गया है। इस रूट का मतलब होता है, इस रूट का मतलब होता है घात में हम लगा देते हैं एक बटा दो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए जो चर है x, जो चर है क्या x है, और इसके घात में है एक बटा दो। क्या है साथियों, एक बटा दो है, और एक बटा दो वो हमारी पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए हम अंडर रूट एक्स को बहुपद नहीं कहेंगे, इसको हम केवल और केवल एक व्यंजक कहेंगे, बहुपद नहीं कहेंगे। बहुपद तभी होगा जब उसके चर की घात पूर्ण संख्या हो जाएगी। और एग्जाम्पल हम देखें हम तो यहाँ पर x cube minus three x square plus two x plus five, यहाँ पर मैंने अब इतने बड़े व्यंजक को ले लिया। यहाँ पर हम चेक करते हैं कि जो दिया गया व्यंजक है वो बहुपद होगा कि नहीं। तो सबसे पहले काम हमारा होता है चर को जानना, चर को छांटना और उसके घात को देखना कि पूर्ण संख्या है कि नहीं। यहाँ पर है चर x, x की घात में है तीन, तीन एक पूर्ण संख्या है। यहाँ पर x, x की घात में क्या है, दो है, ये भी पूर्ण संख्या है। यहाँ पर है घात में x है और इसके घात में कुछ नहीं, मतलब कि एक है, एक भी हमारे पूर्ण संख्या है, मतलब कि जो दिया गया व्यंजक है वो बहुपद होगा ही होगा। तो हमने कुछ इस प्रकार से बहुपद के बारे में जान लिया बहुत अच्छे तरीके से कि बहुपद किसे कहते हैं, जिसमें चर की घात क्या हो, पूर्ण संख्या हो, उसे ही हम बहुपद कहते हैं। अब आगे की बात हम करते हैं। यहाँ पर दिया गया है बहुपद के पद, Terms of polynomials. अब ये क्या होते हैं इसको हम समझते हैं कि बहुपद के पद किसे कहते हैं। तो बहुपद के पद के कहने के मतलब होता है कि हम उसमें चर व अचर की गिनती करते हैं। किस प्रकार से, इसको हम उदाहरण के जरिए समझते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिखा उदाहरण, और देखिए मैं इसके कुछ उदाहरण लिख रहा हूँ। जैसे कि मैं लिख रहा हूँ x square minus two x y plus y square. ये सर्वसमिका आप कक्षा सातवीं आठवीं से पढ़ते आ रहे हैं। पहले तो हम ये देखते हैं कि जो सर्वसमिका लिखा है, जो व्यंजक लिखा है, वो बहुपद है कि नहीं। तो सबसे पहला हमारा काम होता है चर व अचर को छांटना। तो यहाँ पर देखिए चर क्या है, यहाँ पर एक्स चर है, यहाँ पर अचर, यहाँ पर दो क्या है, अचर है, एक्स चर है, वाई चर है और वाई भी यहाँ पर चर है। यहाँ पर देखिए एक्स जो चर है और चर के घात में क्या है, चर के घात में है दो, दो क्या है, पूर्ण संख्या है। आपको याद रखना है पूर्ण संख्याओं को। यहाँ पर एक्स है और एक्स की घात में क्या है, एक है, तो यहाँ पर एक भी हमारा क्या हो जाएगा, पूर्ण संख्या है। यहाँ पर वाई चर है और चर की घात में क्या है, एक है, ये भी पूर्ण संख्या है। यहाँ पर y है और y की घात में दो है, ये दो है मतलब कि ये पूर्ण संख्या है। मतलब कि जो दिया गया समीक सॉरी जो दिया गया व्यंजक है उस व्यंजक को हम कहेंगे बहुपद। क्या कहेंगे साथियों, बहुपद कहेंगे। हम पढ़ रहे थे बहुपद के पद के बारे में, तो बहुपद के पद मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसी उदाहरण को मैं यहाँ पर और लिख देता हूँ, एक्स स्क्वायर ऋण two x y plus y square. मैंने कहा है कि बहुपद में के बहुपद के पद में हम पदों को गिनते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं, जो हमारे बहुपद के पद होते हैं उसमें हम क्या करते हैं, भाग और गुणा के अलावा और कोई भी संक्रिया आ जाए, भाग और गुणा के अलावा आपके पास केवल दो ही संक्रियाएं बच जाते हैं। कौन कौन से, एक तो होते हैं धन की संक्रिया और ऋण की संक्रिया, इन दोनों को हम अलग अलग पद में गिनते हैं। यहाँ पर एक्स स्क्वायर ये हमारा हो जाएगा पहला पद और ऋण दो एक्स वाई ये हमारा हो जाएगा दूसरा पद और वाई की घात दो ये हमारा हो जाएगा तीसरा पद। तो दिए गए व्यंजक में कुल तीन पद हैं। कितने पद हैं, तीन पद हैं। आपको इस प्रकार से निकाल लेना है। और एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर मैंने लिख दिया एक्स स्क्वायर माइनस फोर, हमें बताना है कि इसमें कितने पद हैं, कितने पद हैं। तो ये हमारा हो जाएगा पहला पद और इतना हमारा हो जाएगा दूसरा पद। तो दिए गए व्यंजक में कितने पद हैं, दो पद हैं। और एग्जाम्पल की अगर बात करूं तो ये हो जाएगा x cube minus twenty seven, मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो यहाँ पर भी ये पहला पद हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा दूसरा पद। तो यहाँ पर भी कितने पद हैं, दो पद हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको बहुपद के पद को निकालना है। अब आगे हम चलते हैं, अब आगे हम पढ़ते हैं गुणांक के बारे में, जिसे हम क्या कहते हैं, कोएफिशिएंट भी कहते हैं। अब ये गुणांक क्या होते हैं इसको हम समझने वाले हैं उदाहरण के जरिए। तो देखिए साथियों, मैंने यहाँ पर एक उदाहरण लिखा तीन एक्स, क्या लिखा, तीन एक्स लिखा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको गुणांक पता करना है। तो देखिए गुणांक पर, गुणांक का मतलब होता है कि जो चर है वो जो चर है वो किस अचर से गुणा हुआ है, ये आपको जानना है। यहाँ पर पहले तो काम है आपको चर और अचर पहचानना। हमारा जो एक्स है वो तो है क्या, चर, और तीन जो है अचर। यहाँ पर जो एक्स है चर, ये अचर तीन से गुणा हुआ है। तो यहाँ पर x की घात एक, x की घात एक, घात में क्या है, घात में कुछ नहीं दिख रहा, मतलब कि एक है। तो x की घात एक का गुणांक, एक का गुणांक क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन हो जाएगा। आपको याद रखना है कि x की घात एक या फिर हम इसको एक से बस बोल सकते हैं। तो x का गुणांक यहाँ पर आ जाएगा तीन। आपको इस प्रकार से इसका गुणांक निकालना है। मैं और एग्जाम्पल लिखने वाला हूँ, चार एक्स की घात दो ऋण दो एक्स धन तीन, ये हमारा एक व्यंजक है, एक बहुपद है। क्यों बहुपद है, क्योंकि यहाँ पर जो चर है उसके घात में क्या है, यहाँ पर दो है और यहाँ पर एक है, मतलब कि पूर्ण संख्या है, इसलिए ये दिया गया व्यंजक पहली बात तो बहुपद है। हमें निकालना है गुणांक को, तो गुणांक को हम कैसे निकालेंगे, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का आपका गुणांक पूछा जाए तो एक्स स्क्वायर जो है वो चार से गुणा हुआ है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक आ जाएगा यहाँ पर चार।
अब मैं पूछ लेता हूं कि x का गुणांक क्या आएगा, तो यहाँ पर देखिए आपको चिन्ह के साथ लेना है, यहाँ पर x के साथ गुणा में ऋण दो है तो x का गुणांक आ जाएगा ऋण दो, x का गुणांक क्या आ जाएगा, ऋण दो आ जाएगा। अब सुनो साथियों, अब एक बात और सुनिए आप लोग, एक बात और सुनिए आप लोग, जो तीन है, तीन को हम और क्या लिख सकते हैं, देखिए तीन को हम ये भी लिख सकते हैं, तीन गुणा x की घात शून्य, ये हम लिख सकते हैं कि नहीं, ये हम लिख सकते हैं साथियों। जो कोई भी चर हो या अचर हो उसके घात में अगर शून्य है, कोई भी चर हो या अचर हो उसके घात में अगर शून्य है तो उसका मान होता है एक। तो वापस से हम तीन का गुणा करेंगे, ये तो हमारा हो जाएगा एक, तो तीन का गुणा होगा एक से, तो वापस से हमें क्या मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। तो तीन को हम लिख सकते हैं तीन गुना एक्स की घात शून्य। तो यहाँ पर एक्स की घात शून्य का अगर आपको गुणांक पूछा जाएगा तो ये हो जाएगा तीन। क्या हो जाएगा साथियों, तीन हो जाएगा। ये बात आपको याद रखनी है। मैं और कुछ एग्जाम्पल लेने वाला हूं आप लोगों के लिए, जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जाम्पल लूँ, x की घात चार ऋण तीन एक्स की घात तीन ऋण दो एक्स की घात दो धन दो एक्स धन पाँच, ये कुछ इस प्रकार से इतना हमें लंबा एक व्यंजक दिया गया है। पहली बात तो ये बहुपद है कि नहीं, तो आप चेक कर सकते हैं कि ये बहुपद होंगे ही, क्योंकि यहाँ पर चर की घात जो है वो पूर्ण संख्याएं हैं। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर आप बात देखिए, हम पहले तो इसके गुणांक के बारे में बात कर लेते हैं, गुणांक के बारे में बात कर लेते हैं। जो x की घात चार है, x की घात चार का गुणांक क्या आ जाएगा, ये x से गुणा में है। यहाँ पर देखिए x की घात चार का गुणांक एक आ जाएगा। यहाँ पर एक, जनरली हम गुणांक एक को लिखते नहीं है, लेकिन x की घात चार का गुणांक है यहाँ पर एक, ये आपको मानते हुए चलना है। यहाँ पर x की घात तीन, x की घात तीन का गुणांक क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ऋण तीन। हमें चिन्ह को साथ में लेते हुए चलना है। x की घात दो है तो x की घात दो का गुणांक क्या आ जाएगा, ये कौन से अचर के साथ गुणा है, तो ये ऋण दो के साथ गुणा है, तो x की घात दो का गुणांक क्या आ जाएगा, ऋण दो आ जाएगा। यहाँ पर देखिए x की घात में एक है तो x की घात एक का गुणांक क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा दो। ये आपको याद रखना है। पाँच को, पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच गुना x की घात जीरो, x की घात जीरो मतलब कि यहाँ पर हो जाएगा ये एक, क्योंकि कोई भी चर हो या फिर अचर हो उसके घात में अगर शून्य है तो उसका मान हो जाता है एक, तो पाँच गुना एक होगा तो वापस हमें पाँच मिल जाएगा। तो हम पाँच को क्या लिख सकते हैं, पाँच गुना एक्स की घात शून्य लिख सकते हैं। तो यहाँ पर x की घात शून्य का गुणांक क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच। आपको इस प्रकार से गुणांक को निकाल लेना है। मैंने आपको गुणांक कैसे निकालते हैं इसके बारे में समझा दिया। अब आगे हम चलते हैं, अब हम आगे निकालते हैं पावर के बारे में। पावर किसे कहते हैं, जिसे हम डिग्री भी कहते हैं, डिग्री भी कहते हैं। अब इसको हम समझते हैं। तो देखिए हम सब चीज़ को एग्जाम्पल के जरिए समझने वाले हैं। मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा, तीन एक्स की घात तीन। मैंने क्या किया, तीन एक्स की घात तीन को लिखा। अब यहाँ पर देखिए पहली बात तो ये कि ये बहुपद है कि नहीं, तो पहला हमारा काम होता है चर और अचर को छांटना। जो तीन है वो हमारा है अचर और जो एक्स है वो है हमारा चर, और जो चर है एक्स इसकी घात में तीन है, ये पूर्ण संख्या है, तो जो दिया गया व्यंजक है वो पहली बात तो हमारा बहुपद है। अब यहाँ पर देखिए x की घात तीन का आपसे गुणांक पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए कि x की घात तीन जो है वो तीन अचर से गुणा हुआ है, तो x की घात तीन का गुणांक क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। और यहाँ पर पदों की संख्या आप लोगों से पूछा जाए तो पदों की संख्या यहाँ पर एक है, केवल एक है। हमें निकालना है पावर। तो यहाँ पर देखिए जो चर है x, जो चर है x उसकी घात कितनी है वो आपको देखना है। जो चर है x इसके घात में मतलब कि ऊपर दाएं साइड में कौन सी संख्या लिखी गई है, तो यहाँ पर तीन लिखी गई है, तो इसका घात हो जाएगा तीन। क्या हो जाएगा साथियों, इसका घात हो जाएगा तीन। तो आपसे अगर पूछा जाए कि तीन एक्स की घात तीन का घात बताइए तो आपको पता होना चाहिए कि ये होगा तीन। अगर और एग्जाम्पल मैं लिखूं तो यहाँ पर मैंने लिख दिया x की घात दो, क्या लिख दिया, x की घात दो लिख दिया। यहाँ पर देखिए x की घात दो मैंने लिखा है, तो यहाँ पर इसका अगर घात पूछा जाएगा तो ये हो जाएगा दो, क्योंकि जो चर है उस चर के घात में क्या है, दो है। ये तो बात हो गई एक पद दिया गया हो तो। अगर आपको दो पद दे दिए जाएंगे तब आप कैसे करोगे, मैंने यहाँ पर लिख दिया x की घात दो ऋण चार, आपको यहाँ पर घात बताना है। तो यहाँ पर सबसे पहला काम चर और अचर को पहचानना, हमारा ये चार हो जाएगा अचर और ये एक्स हो जाएगा हमारा चर। यहाँ पर जो चर है उसके घात में है दो, क्या है, घात में है दो, तो इसकी घात हो जाएगी दो, क्या हो जाएगी, घात हो जाएगी दो। इसी प्रकार से मैं आपके लिए और एग्जाम्पल लेने वाला हूँ। ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, सॉरी मैं स्क्वायर की जगह अब रखने वाला हूँ x cube minus two x square plus x plus five. मैं आपसे पूछता हूं कि जो दिए गए व्यंजक है, जो दिए गए व्यंजक है, पहली बात तो ये बहुपद है कि नहीं। आप लोग बोलेंगे कि सर हाँ ये बहुपद है, क्योंकि यहाँ पर जो चर है वो जो चर है उसमें जो घातें लगी हुई हैं वे सभी के सभी पूर्ण संख्या हैं। और दूसरी बात मैं आपसे पूछता हूँ इसकी घात बताइए, इसकी घात बताइए, तो आपको अब घात कैसे देखना है। यहाँ पर तो मैंने अभी तक तो मैंने केवल और केवल क्या किया है, एक पद वाला लिया था, आपको यहाँ पर चार चार पद दिए गया है, एक पद, दो पद, तीन पद और चार पद दे दिए गए हैं। अब आपको घात निकालना है, तो अब आप घात कैसे निकालेंगे, आप चर और अचर देखेंगे और उस चर में, चर में जो अधिकतम घात होगी, अधिकतम जो घात होगी वो हमारा हो जाएगा उत्तर। यहाँ पर एक की घात में तीन है और यहाँ पर एक की घात में दो है और यहाँ पर एक की घात में कुछ नहीं, मतलब कि एक है, तो अधिकतम घात, अधिकतम घात क्या हो जाएगी, एक हो जाएगा, तो हमारा जो उत्तर होगा वो होगा तीन। अगर आपसे इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाए कि दिए गए जो बहुपद है उसमें घात बताइए, तो आपको घात कैसे निकालना है, जो चर होंगे चर के घात को देखना है और अधिकतम घात वाले ही हमारी उत्तर होने वाला है। इस प्रकार से आपको इसको हल करना है।
तो हमने घात के बारे में भी जान लिया। अब हम पढ़ते हैं अचर बहुपद के बारे में, जिसे हम कहते हैं Constant Polynomials. अब ये क्या होते हैं इसको हम जानने वाले हैं। तो देखिए साथियों, इसको अब ध्यान से सुनिए और समझिए। मैंने क्या किया, मैंने एक संख्या लिया पाँच, मैंने क्या किया, एक संख्या लिया पाँच। अब मैं कहता हूं कि जो संख्या पाँच है ये एक बहुपद है कि नहीं। अब आपके दिमाग में कई प्रकार के प्रश्न आने लगे होंगे कि सर जो पाँच है वो बहुपद कैसे होगा। मैं आपको अब बताने वाला हूं कि ये जो पाँच है वो बहुपद कैसे होगा। तो देखिए, मैंने अब भी आपको पिछले स्लाइड में बताया था कि पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच को हम किस क्या लिख सकते हैं, पाँच गुना एक्स की घात शून्य भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, मैंने क्या किया है, जो पाँच है उसको एक्स के साथ गुणा में लिख दिया है और एक्स का जो घात है उसको लगा दिया है शून्य। मैंने अब भी आपको बताया था कोई भी जो चर हो या अचर हो उसके घात में यदि शून्य है तो उसका मान होता है एक। यहाँ पर ये हो जाएगा, इसकी जगह ये लिखा जाएगा पाँच गुणा एक। तो वापस से हमें क्या मिल जाएगा, पाँच मिल जाएगा। तो पाँच को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, पाँच गुना एक्स की घात शून्य भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको बहुपद की परिभाषा में बताया हुआ है कि बहुपद में क्या होता है, जो चर होते हैं चर की घात क्या होती है, पूर्ण संख्याएं होती है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए साथियों, जो एक से लिखा है ये है हमारा चर और ये हमारा अचर। यहाँ पर एक से जो चर है इसके घात में है शून्य, घात में क्या है शून्य, और शून्य भी हमारे पूर्ण संख्याओं में ही गिनी जाती है। आपको याद रखना है शून्य से ही स्टार्ट होता है। मैं आपको पीछे बताया हुआ था कि पूर्ण संख्या जो है हमारे शून्य से ही स्टार्ट होते हैं, शून्य एक दो तीन चार पाँच छः और ये अनंत तक चलते रहता है। यहाँ पर देखिए घात में एक्स की घात शून्य लिखा हुआ है, मतलब कि जो पाँच है वो अकेला पाँच भी हमारा बहुपद कहलाता है, लेकिन जो पाँच है वो अचर है, वो अचर है। अब इसको हमने कह दिया बहुपद। तो पाँच को हम क्या कहेंगे, अचर बहुपद कहेंगे। क्या कहेंगे साथियों, अचर बहुपद कहेंगे। यहाँ पर शून्य भी एक बहुपद होगा। कैसे, कैसे बहुपद होगा, तो शून्य को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स की घात शून्य। अब भी मैंने आपको बताया कोई भी चर हो या अचर हो, कोई भी संख्या हो, उसके घात में अगर शून्य हो उसका मान होता है एक होता है। अगर हम शून्य को एक से गुणा करेंगे तो वापस से हमें शून्य मिल जाएगा। तो मैंने क्या किया है, शून्य को इस रूप में लिख दिया है, शून्य गुना एक्स टू पावर जीरो। हमने क्या किया है, जीरो को ऐसा लिख दिया है, zero into x to the power zero. ठीक है साथियों, तो यहाँ पर देखिए जो ये एक्स की घात जीरो है, ये एक्स क्या है, ये हमारा चर है, और यहाँ पर जो घात है वो है शून्य, और शून्य क्या है, पूर्ण संख्या है। तो शून्य भी हमारा, शून्य भी हमारा क्या हो जाएगा भाई, ये एक अचर बहुपद हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो जितने भी अंक होंगे, जैसे कि एक और बताऊं, सात, सात भी हमारे अचर बहुपद में गिने जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम सात को लिख सकते हैं सात गुना x to the power zero. यहाँ पर x to the power zero कहने का मतलब है कि जो एक्स चर है इसके घात में क्या है, शून्य है। शून्य क्या है, पूर्ण संख्या है। तो जो सात, अकेला जो सात है वो भी हमारे क्या कहलाएंगे, अचर बहुपद कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि जो सात है पहली बात तो अचर है, और उस अचर को हमने कह दिया यहाँ पर बहुपद कह दिया। तो साथियों इतनी सारी बातें आपको जानना है बहुपद के बारे में। हमने अभी तक बहुपद के सामान्य परिचय के बारे में पढ़ा है।
और मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।